Rajasthan में स्थित एक ऐसा किला जो अपने भव्य इतिहास और रहस्यों के लिए प्रसिद्ध है। rajsthan के नागौर जिले में 300 मीटर ऊंची पहाड़ी पर स्थित कुचामन किला एक समृद्ध और जटिल इतिहास का प्रमाण है। इसकी भव्य दीवारें और जटिल वास्तुकला लड़ी गई लड़ाइयों, साम्राज्यों के उत्थान और पतन और उन लोगों के जीवन की कहानी सुनाती है जो कभी इसे अपना घर कहते थे। कुचामन किले की उत्पत्ति पौराणिक कथा और अटकलों में डूबी हुई है। लोकप्रिय मान्यता है कि इसके निर्माण का श्रेय नौवीं शताब्दी में वनखंडी नामक एक रहस्यवादी निर्देशित ठाकुर जालिम सिंह को दिया गया था। एक अन्य सिद्धांत से पता चलता है कि इसका अस्तित्व आठवीं शताब्दी की शुरुआत में था, जिसे गुज्जर प्रतिहार राजवंश ने अरब आक्रमणकारियों के खिलाफ रक्षा के रूप में बनवाया था। सदियों से किला विभिन्न राजवंशों के उत्थान और पतन का गवाह रहा है। चौहान, गोंड और राठौर सभी ने कुचामन पर नियंत्रण रखा और इसकी वास्तुकला और इतिहास पर अपनी अमिट छाप छोड़ी। नौवीं शताब्दी में चौहानों ने किले पर कब्जा कर लिया और स्थिरता और समृद्धि की अवधि के लिए शासन किया। उनके शासनकाल में किले की दीवारों के भीतर कई मंदिर और अन्य संरचनाओं का निर्माण हुआ। बारहवीं शताब्दी में गोंडों का आगमन हुआ, जिन्होंने किले का और विस्तार किया और नई किलेबंदी की। उनका प्रभाव किले की दीवारों पर पाई गई जटिल नक्काशी और भित्ति चित्रों में स्पष्ट है। सोलहवीं शताब्दी में राठौरों ने कुचामन पर अधिकार कर लिया और इसे एक सामंती जागीर के रूप में स्थापित किया। राठौर शासनकाल को कई महत्वपूर्ण विकासों द्वारा चिन्हित किया गया था, जिसमें शेखावटी हवेली का निर्माण भी शामिल है था, जो अब अपने जीवंत भित्ति चित्रों और स्थापत्य शैली के लिए प्रसिद्ध है। मुगल बादशाह शाहजहां ने राजा अमर सिंह राठौर को उनकी बहादुरी के सम्मान में कुचामन जागीर प्रदान की। इस अवधि के दौरान किले में मुगल और राजपूत वास्तुकला का एक अनूठा मिश्रण देखा गया, जिसमें मेहराबाद प्रवेश द्वार और जटिल जाली जैसे तत्व मौजूदा संरचना में शामिल थे। भारत की आज़ादी के बाद कुचामन किला उन्नीस सौ तिरानवे तक राठौर परिवार के कब्जे में रहा। आज इसे एक हेरिटेज होटल में बदल दिया गया है, जो आगंतुकों को इसके समृद्ध इतिहास की झलक और बीते युग की भव्यता का अनुभव करने का मौका देता है। किला स्थानीय लोक कथा और पौराणिक कथाओं में डूबा हुआ है। कहानियाँ छिपे हुए खजाने, गुप्त मार्गों और अलौकिक प्राणियों के साथ मुठभेड़ों से भरपूर है। एक लोकप्रिय पौराणिक कथा किले के पास के गांव से जोड़ने वाली एक सुरंग के बारे में बताती है, जिसका उपयोग शासक घेराबंदी के दौरान भागने के लिए किया करते थे। कुचामन किला राजपूत वास्तुकला का एक उत्कृष्ट नमूना है, जो इसके निर्माताओं के कौशल और कलात्मकता को प्रदर्शित करता है। विशाल दीवारें, विशाल बुर्ज और जटिल द्वार किले की रक्षात्मक शक्ति के प्रमाण के रूप में खड़े हैं। किले की दीवारों के भीतर आगंतुक महलों, मंदिरों, आंगनों और अन्य संरचनाओं के बारे में जान सकते हैं, जो इसके पूर्व निवासियों के जीवन की झलक पेश करते हैं। आज कुचामन किला दुनिया भर से आगंतुकों का स्वागत करता है। निर्देशित पर्यटन इसके इतिहास और वास्तुकला में एक आकर्षक अंतर्दृष्टि प्रदान करते हैं, जबकि प्राचीर से आश्चर्यजनक दृश्य आसपास के परिदृश्य का एक मनमोहक दृश्य प्रदान करते हैं।